असलाम लेकुम आई होप आप सारे लोग है रियत सुनगे आज किस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे किस तरह से आप प्राइविसी पॉलीशी और अधर पेजिज लाइक का टैम्स अंड कंडिशन्स या रिफंड पॉलीशी इस तरह की पॉलीशी किस तरह से राइड कर सकते किस तरह से पने स्टोर के अंदर एड करेंगे तो चलने चलते हैं लेप पॉलीशी के लिए इनको मजीद देखते हैं हम आई चुके हैं लेपॉलीशी के ओपर यहां पर यहां पर क्रियेट टेंप्लेट कर देंगे और शॉप इस पास प्रीपीफाई आपर जो उसके पास मौझूद है उसको यहां पर आड़ कर देगी अब इसके अंदर जो जीज़ें भी आपने चेंज करनी है थोड़ी बहुत कोई email चेंज करना है address यहां पर आड़ करना है आपने तो इनको आपने खुद आड़ कर लेना है similarly हम privacy policies को इस तरह से generate कर लेंगे लेकिन इसके सकता है आपकी shipping policy different हो आपने यहां पर लिखने पड़ेगी शॉप 5 के लिए को टेंपलेट यहां पर नहीं करता contact information आप template create करते हैं और इनको आप चेंज कर सकते हैं यहां पर phone number आप अलाइदा से add कर सकते हैं जो भी चाहां चेंज करके इनको save कर दें तो यह आपकी policies जो है वो यहां पर create हो चुकी है अब जब भी कोई बंदा यहां से आपका store के से order कर रहा होगा या उसको policies वहां पर नजर आएंगी जब वो चकाउट कर रहा होगा आपका product तो आपकी policies, refund policies और बाकी सारी चीज़ें को easily पढ़ सकता है अगर आपके इसके इलावा और pages यह और कोई policy है आपके store की तो वह आप किस तरह से add कर सकते हैं इन fields के इलावा कोई तो आई होप आपको समझ आई होगी कि किस तरह से policies वगएरा शॉपफाय स्टोर के इंदर add करते हैं तो मिलते हैं इंचल्ला नेक्स लेक्च्छर के इंदर देने keep learning, keep exploring अलाव थेस